हेलो फ्रेंड्स, मैं कमलेश, आप देख रहे हैं study material A to Z. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके यहाँ पे Airforce Group C की जो न्यू रिक्रूटमेंट निकाली गई थी, आपके यहाँ पे पिचासी पोस्ट और एक सौ सतानवे पोस्ट पे जो एग्ज़ाम डेट और Admit card के बारे में, और आपके यहाँ पे फॉर्म एक्सेप्ट और रिजेक्ट के रिगार्डिंग हम एक न्यू वीडियो लेकर आएंगे जिसमें आपको सारी चीज़ें बताई जाएगी। तो किसी भी कैंडिडेट को यहाँ पे जो है वो कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। जो भी कैंडिडेट नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों, आप अभी तक टेलीग्राम पे नहीं जुड़े हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम का लिंक मिलेगा, क्योंकि आपके एग्जाम में जितने भी आपके क्वेश्चन होंगे जो पूछे जा रहे हैं वो मैं टेलीग्राम पे फॉरवर्ड करता चला रहा हूं। तो क्योंकि हो सकता है कि आप बाद में जुड़ेंगे तो फिर आप स्क्रॉल करते करते ही आपको कुछ चीज़ें पता ही नहीं चलेगी, जैसा कि आपके टेस्ट सीरीज़ के रिगार्डिंग हो रहा है। यहाँ पे मैंने ऑलरेडी यहाँ पे 18 टेस्ट सीरीज़ टाइम के साथ कंडक्ट करवाई थी। जो कैंडिडेट टाइम पे नहीं जुड़ पाए तो उनके लिए यहाँ पे दोस्तों जो हो ये टेस्ट सीरीज वो स्क्रॉल करते करते जो उनमें जो वो इंटरेस्ट नहीं रहता, जो हम लगातार जो आपके यहाँ पे करवाते हैं कंडक्ट। और ये जो आप देख रहे हैं दोस्तों, इस प्रकार से आपको क्वेश्चन जो हो तैयार करने हैं। दूसरी चीज़ आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि टेस्ट सीरीज कब ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जब आएंगे ना तो भाई आप हर कोई कर लेगा, और यहाँ पे वही होता है कि आपकी कट ऑफ भी ज़्यादा जाती है। लेकिन जैसा एक बार आपके जैसलमेर स्टेशन था उसमें हम देखेंगे तो हमारे जो टेस्ट सीरीज था उसके लेवल का पेपर यहाँ पे आया था, जिसमें आपको दोस्तों कैलकुलेशन, मैथ वगैरह सारी चीज़ें हार्ड दी गई थी। तो इस प्रकार का भी अगर आपका पेपर होता है तो भी आपका दोस्तों यहाँ पे एग्ज़ाम आसानी से यहाँ पे निकाल पाओगे। तो सारी चीज़ें आपके लिए यहाँ पे दोस्तों अवेलेबल करवा दी जाएगी, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट टेलीग्राम पे यहाँ पे रहती है। अब बात करते हैं आपके सभी पोस्ट के रिगार्डिंग जो एग्ज़ाम डेट के बारे में, और एग्ज़ाम दोस्तों यहाँ पे कब तक कंडक्ट करवाया जा सकता है, Admit card आपकी कब तक यहाँ पे भेजी जा सकती है। और आप यहाँ पे दोस्तों डाउट और कई आपके डाउट पर्सनली हैं जो आपस में डिस्कस करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी आकर जुड़ सकते हैं। लेकिन भाई आप अपनी शब्द सीमा का ध्यान रखना, कुछ भी मत बोलना, ताकि ऐसा ना हो कि हमें ठेस पहुंचे और आपको रिमूव करना पड़ जाए, तो इसलिए थोड़ा सा ध्यान रखना। दोस्तों सभी की कमेंट आ रहे थे कि सर जो पिचासी पोस्ट, जो एक सौ सत्तानवे पोस्ट है उसके एग्जाम जो कब होंगे और Admit card जो कब आएंगे और एग्जाम सेंटर आपका क्या जाएगा। एग्जाम सेंटर दोस्तों सबसे पहले आप नोट कीजिए, एग्जाम सेंटर जहां से आपने फॉर्म को फिलअप किया है जैसे मान लो आपने जामनगर एयर स्टेशन डाली है तो आपको वहां से जामनगर जाना होगा, चाहे वो कैंडिडेट कोई भी स्टेट का हो, इसमें कोई भी आपकी एक्सक्यूज नहीं चलेगी। तो इस चीज़ को आप नोट करके रखिए। अगर आप दोस्तों जामनगर यहाँ पे जाना चाहेंगे तो आपको थोड़ा सा इस चीज़ को आप थोड़ा सा जो भी कैंडिडेट आगे भी आपकी वैकेंसी एक सौ चौहत्तर वाली भी निकली है तो थोड़ा सा अरेंज के अकॉर्डिंग आपने जो हो यहाँ पे दोस्तों एयर स्टेशन को चूज करना है। तो ये चीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एग्जाम सेंटर आपका वहीं पे होगा। दूसरी चीज़ आपके लिए कि जो भी आपका एग्ज़ाम सेंटर होगा उसके और आपके जो डिफरेंट आपके जो एग्ज़ाम सेंटर होंगे उनकी प्रोसेस में थोड़ा-थोड़ा आपको चेंज ज़रूर देखने को मिलेगा। आपकी एग्ज़ाम डेट भी अलग-अलग होगी, आपके जो एयर स्टेशन लगेंगे उनके अकॉर्डिंग ही आपकी एग्ज़ाम डेट निकाली जाएगी। अब आपका सवाल होगा सर एग्ज़ाम कब तक कंडक्ट करवाया जा सकता है? तो दोस्तों सबसे पहले आपकी निकली थी पिचासी पोस्ट और पिचासी पोस्ट के एग्ज़ाम दोस्तों आपकी लास्ट डेट जो है, लास्ट डेट के दोस्तों आपके 45 डेज बाद आपके घर पे Admit card जो है आने स्टार्ट हो जाएंगे। बस इतना ही टाइमिंग आपको मिलेगा और आप अपने आप को प्रिपेयर कीजिएगा। जो आपकी लास्ट डेट है उसके बाद यहाँ पे फॉर्म को आपका दोबारा से चेक किया जाएगा, रिकवर किया जाएगा, फिर आपके Admit card वापस आना स्टार्ट हो जाएंगे। जिनके भी Admit card आएंगे सभी सारी अपडेट हम कर रहे हैं। और आपको कोई भी कंफ्यूज होता है तो आप PLAYLIST में जाइए या फिर आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं, जो भी आपका डाउट है फिर आगे लगा देना by study material A to Z, her update मिल जाएगी, आपके एग्जाम रिव्यू सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी और आपके जितने भी आपके फॉर्म रिगार्डिंग है सारी चीज़ें हैं, एक्सेप्ट रिजेक्ट सारा। लेकिन एक्सेप्ट और रिजेक्ट का दोस्तों आपको एक नया वीडियो देना पड़ेगा क्योंकि अब की बार जो रूल है वो थोड़ा अलग रहेगा। ये चीज़ मैं आपको पहले ही बताकर चलता हूँ। एक सौ सत्तानवे पोस्ट वाले कैंडिडेट का एग्जाम कब तक कंडक्ट होगा, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो उस पिचासी और एक सौ सत्तानवे डाला है और जिन्होंने भाई एक सौ सत्तानवे की अभी जो प्रोसेस चल भी रही है, जिन कैंडिडेट ने नहीं डाला है तो भाई कम से कम आपकी जितनी भी एयर स्टेशन है ना भाई फॉर्म दस पंद्रह लगा देना अगर सिलेक्शन चाहते हो तो। अगर सिलेक्शन नहीं चाहते तो भाई आप एक फॉर्म को लगा सकते हैं, क्योंकि इस चीज़ को आप, मैंने भाई ये नोट किया है कि जिन्होंने बहुत सारे फॉर्म लगाए हैं उनकी एग्ज़ाम डेट भी अलग-अलग मिल रही है और वो अच्छे से अपना एग्ज़ाम को सब कुछ जो सीख कर अपना जो यहाँ पे बेस्ट करके आ रहे हैं। तो ये चीज़ है भाई, थोड़ा सा इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखना। एग्ज़ाम डेट एक सौ सत्तानवे की भी यही प्रोसेस होगी कि आपका लास्ट डेट के दोस्तों 45 डेज के बाद ही आपके Admit card घर पे आना स्टार्ट हो जाएंगे।
Admit card by post आएंगे। अभी तक दोस्तों कोई ऐसी अपडेट नहीं है कि आपका Admit card ऑनलाइन भेजा जाएगा, ऐसा कुछ भी यहाँ पे नहीं बताया गया है। और आपका अगर कोई भी अपडेट ऐसा होता है और वो जो है आपके पर वैकेंसी आपको 10 गुना कैंडिडेट यहाँ पे दोस्तों वो है आपके स्किल और पीएफटी के लिए, यानी सभी का आपका Admit card यहाँ पे आएगा। तो इस चीज़ को भी आप नोट करके रखिएगा। जितनी भी अपडेट हमारे द्वारा होगी दोस्तों आपको अपडेट हम करते रहेंगे। और आप मेरे से बातचीत अगर करना चाहते हैं दोस्तों तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको Instagram का लिंक मिलेगा, वहां पे आकर जो अपना पर्सनली जो भी डाउट है तो वहां पे जाकर फॉलो कर लीजिएगा और आपको सारी अपडेट वहां पे भी मैं करता रहता हूं लगातार। तो गाइज यही है आपके एग्ज़ाम डेट और Admit card के बारे में जितनी भी ओवरऑल प्रोसेस थी वो मैंने बता दी है। और आपके एक्सेप्ट और रिजेक्ट को लेकर मैं आपको सारी चीज़ें बाद में बताऊंगा जिसमें आपकी सारी चीज़ें होगी। और आप जितने भी कैंडिडेट हैं भाई, नए कैंडिडेट जुड़े हैं तो एग्ज़ाम जो रिव्यू हो रहे हैं ना उनको देखना बिल्कुल भी मत भूलना, चाहे आपका एग्ज़ाम बाद में ही क्यों ना हो, क्योंकि प्रोसेस सेम यही रहेगी। तो जितने भी कैंडिडेट हैं जो नए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको अपडेट मिलती रहती है लगातार। Airforce Group C को दोस्तों बारीकी से हर अपडेट आपको PLAYLIST में 200 प्लस वीडियो दोस्तों यहाँ पे मिल जाएंगे। तो गाइज इसी प्रकार आपको अपडेट मिलती रहेगी। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ, और वीडियो को जितना हो सके शेयर एंड लाइक कर दीजिएगा। जय हिंद।